सब्सक्राइब कीजिए DHYEYA IAS चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा DHYEYA IAS टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूं ध्येय यूट्यूब चैनल पर। स्टूडेंट, हम बात करेंगे अपने डेली करंट अफेयर्स के प्रोग्राम पर। स्टूडेंट, हमने आपके कल के कमेंट्स देखे, कई बच्चों की ये चिंता है कि दरअसल बीच में वीडियो नहीं आ पाया, कहीं प्रोग्राम बंद तो नहीं हो गया। स्टूडेंट, बिल्कुल भी ऐसा नहीं हो रहा। कई बार कुछ प्रशासनिक और तकनीकी खामियों के कारण हम लोग डेली आप तक वीडियो नहीं दे पाए। हालांकि यह कभी-कभी हुआ है, लेकिन आगे से हमारा प्रयास रहेगा यह बिल्कुल भी ब्रेक ना हो। तो साथ ही साथ एक और सूचना कि अगर आपको लगता है कि मान लीजिए आज का वीडियो आप तक नहीं पहुंच पाया तो इसके टॉपिक छूट जाएंगे, ऐसा नहीं होगा स्टूडेंट। हमारा प्रयास ये है कि कोई भी सिंगल टॉपिक जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वह आप तक जरूर पहुंचे। इसलिए स्टूडेंट, करंट अफेयर्स को लेकर आप निश्चिंत रह सकते हैं। तो साथ ही साथ थोड़ा सा आपको भरोसा करना होगा। जैसे दो तीन दिन जो वीडियो नहीं जा पाए हैं उनके टॉपिक्स को मैं कवर करने का प्रयास कर रहा हूं और उसके लिए चाहे जितनी भी मेहनत करनी पड़े हम उसके लिए मेहनत करने के लिए तैयार हैं। थोड़ा सा आपसे सहयोग की गुजारिश है और सहयोग इस रूप में आप जो है कि बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए और दोस्तों के साथ लिंक को शेयर करते रहिए, इससे हमारी टीम को मोटिवेशन मिलता है। स्टूडेंट, आइए हम बात करते हैं आज के टॉपिक पर और देखते हैं आज की कौन सी ऐसी प्रमुख खबरें। एक चीज और कि आज एक बर्निंग इशू जो आपके न्यूज़पेपर और टीवी में छाया हुआ है वह है ईरान में जो घटना हुई है, अर्थात ईरान के जो है कि कमांडर को जो यूएस के द्वारा मारा गया है, इसको लेकर काफ़ी जो है कि तनाव बना हुआ है और एक वैश्विक युद्ध की जो है कि संभावना जताई जा रही है। स्टूडेंट, इस पर मैं स्पेशल वीडियो बना रहा हूं, इसलिए मैंने उसको डेली करंट अफेयर्स के वीडियो में नहीं लिया है। वह एक आ, कुछ ही समय में आपके पास वह वीडियो भी पहुंच जाएगा और उसमें देखिएगा कि किस तरह से ईरान और इराक के साथ साथ यूएसए के संबंधों में परिवर्तन आ रहा है और किस प्रकार के घटनाक्रम आपके सामने दिखाई दे रहे हैं। तो साथ ही साथ देखेंगे ईरान के साथ जो है कि किस तरह के संबंध जो है कि विकसित होने आ, हो सकते हैं, तो साथ ही साथ कितनी चुनौतियां वैश्विक रूप से बनती जा रही हैं। कुल मिलाकर उसके लिए हम अलग से एक वीडियो बना रहे हैं, वो इसलिए जिससे आपको पूरा एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके, एक इमेज बन सके कि दरअसल यह जो कि मध्य पूर्व का यह जो क्षेत्र है इसमें किस प्रकार के तनाव बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। आइए स्टूडेंट, सबसे पहले अभी बात करते हैं डेली करंट अफेयर्स की उन खबरों पर जो अभी हमें डिस्कस करने हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन, जिसको एनआईपी के नाम से भी जाना जा रहा है। देखेंगे कि दरअसल नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन क्या है और इसके लिए भारत सरकार ने क्या कदम उठाए हैं। तो साथ ही साथ देखेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है और भारतीय अर्थव्यवस्था में इसका क्या महत्व हमें आगे देखने को मिल सकता है।
वहीं जो अगली हमारी खबर होगी स्टूडेंट, वह होगी नीदरलैंड अब हॉलैंड के नाम से नहीं जाएगा, जाना जाएगा, यह एक खबर है। आपने कई बार किताबें पढ़ी होंगी तो कई बार नीदरलैंड पढ़ा होगा, कई बार हॉलैंड पढ़ा होगा। देखेंगे इन दोनों के समीकरण क्या है, तो किस प्रकार के चेंजेस आपको देखने को मिल रहे हैं। और अब ये नीदरलैंड जो है कि सिर्फ नीदरलैंड के नाम से जाना जाएगा, हॉलैंड के नाम से नहीं जाना जाएगा, इसके पीछे के कारण क्या है। वहीं अगली जो हमारी खबर होगी जो कि कल के वीडियो में छूट गई थी, वह है पशुपालन और भारतीय अर्थव्यवस्था। स्टूडेंट, जैसा कि मैंने आपको आश्वासन दिया कि जितने भी टॉपिक्स होंगे उस सभी टॉपिक्स में जो है कि किसी न किसी वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचा जरूर दूंगा, इसलिए आप थोड़ा सा निश्चिंत रहिए, धैर्य रखिए और आप बस देखते रहिए, पढ़ते रहिए। आप जितना मेहनत करने का प्रयास कर रहे हैं आप उस मेहनत में कमी मत लाइए। रही मेरे तरफ से प्रयास की, तो मैं कोशिश यह कर रहा हूं कि आपको कभी भी करंट अफेयर से लेकर कोई भी इशू आपके सामने ना आए। स्टूडेंट, सबसे पहले आइए देखते हैं, हम बात करते हैं नीदरलैंड। अब ये नीदरलैंड आप देख रहे हैं, नीदरलैंड कहाँ पे है? ऑफकोर्स यह जो है कि चंद्रमा पर नहीं है, यह कहाँ पर? यूरोप में है। अब यूरोप का यह जो देश है नीदरलैंड, देखिए आपके स्क्रीन पे एक इमेज, इसमें देखिए ये जो नीदरलैंड है स्टूडेंट, इसको मैं और थोड़ा सा दूसरे एक इमेज से आपके दिखाऊं तो और हो सकता है आपको यह थोड़ा सा क्लियर हो जाए। ये देखिए आपका यह नीदरलैंड है और नीदरलैंड में देखिए स्टूडेंट यहाँ पर एक जो है कि स्थान है जिसका नाम है द हेग, और इसका नाम आप पहले भी सुनते चले आए हैं। तो साथ ही साथ इसमें एक शब्द आपने और सुना होगा, एम्स्टर्डम, यह एक क्षेत्र है। तो ये जो पूरा क्षेत्र है स्टूडेंट, यह देखिए अगर आप इधर देख रहे हैं जर्मनी लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, इधर देखिए बेल्जियम लिखा दिखाई दे रहा है, नॉर्थ सी लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, और उसके बाद यह पूरा जो क्षेत्र है, ये जो नीदरलैंड है इसी को आप हॉलैंड के नाम से जानते आए हैं। एक इमेज इधर भी देख लीजिए और यह देखिए इसमें एक शब्द है साउथ हॉलैंड और दूसरा है आपका नॉर्थ हॉलैंड। अर्थात जैसे नीदरलैंड में क्या है कि दो प्रमुख क्षेत्र हैं, एक साउथ हॉलैंड और दूसरा नॉर्थ हॉलैंड। तो कई बार इस देश को इनकी महत्ता ज़्यादा होने के कारण हम क्या करते हैं, नीदरलैंड को हॉलैंड के नाम से भी पुकारते हैं। अगर आप उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आज से एक महीने पहले अगर आप गए होंगे और मान लीजिए आपको टूरिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको कहाँ जाना है, जो है कि नीदरलैंड जाना, तो आप देखेंगे वहां पर द हॉलैंड डॉट कॉम लिखा दिखाई देगा, ना कि नीदरलैंड लिखाई दे, दिखा दिखाई देगा। और वह जो साइट है वो क्या है, ऑफिशियल साइट है। अर्थात आप कहीं पर भी सम्मेलन हो रहा होता है, कोई गेम हो रहा होता है, कहीं भी इस देश की जब भागीदारी हो रही होती है तो कई बार क्या होता है, इसको ऐतिहासिक रूप से नीदरलैंड और हॉलैंड दोनों नामों से जाना जाता रहा और इसलिए कोई भी नाम यूज कर लिया जाता था। लेकिन यहाँ के लोगों को इस पर आपत्ति थी। आपत्ति क्या थी स्टूडेंट? देखिए नॉर्थ हॉलैंड यह क्षेत्र है, साउथ हॉलैंड यह क्षेत्र है, बाकी भी तो ये सभी क्षेत्र क्या है, आखिर दरअसल नीदरलैंड के भाग हैं। तो दरअसल जब हम हॉलैंड शब्द यूज करते हैं तो दरअसल क्या कहना चाहते हैं कि हम इन क्षेत्रों की बात कर रहे हैं, इस पूरे क्षेत्र की बात नहीं कर रहे।
ठीक उसी तरह से स्टूडेंट जैसे हम कहें कि हम जब भी शब्द यूज करते हैं जम्मू कश्मीर, तो हम दो शब्द उसमें यूज कर रहे हैं। एक शब्द जम्मू पे हमारा पूरा इंडिकेशन हो जाता है, पूरा जम्मू कश्मीर के अन्य जो जिले हैं उसको हम क्या करते हैं, भूल जाते हैं। ठीक इसी तरह से जब हम हॉलैंड शब्द यूज कर रहे थे तो दरअसल क्या कर रहे थे, नीदरलैंड का जो बाकी एरिया है उसको हम छोड़ दे रहे थे। इसीलिए यहाँ के लोगों को लंबे समय से ये मांग थी कि दरअसल क्या किया जाए और इसका एक ही नाम रखा जाए, एक ही पहचान हो। और इसलिए अब कहा गया है कि जहां पर भी कोई भी काम होगा वह होगा नीदरलैंड के नाम से, अर्थात इस देश की पहचान सिर्फ नीदरलैंड रहेगी, ना कि हॉलैंड रहेगी। आइए स्टूडेंट, अब थोड़ा सा मैं इसके कुछ मिनट से आपको परिचित कराता हूं और देखते हैं कि इस पूरे घटनाक्रम को किस तरह से आपको देखना है। दूसरी चीज ये है कि जो नाम का परिवर्तन हुआ है ये पहला जो है कि देश नहीं है। इससे पहले स्टूडेंट मैं भी बताऊंगा मैसेडोनिया और स्वाजीलैंड ने भी अपना नाम चेंज किया है, तो उस पर आने से पहले थोड़ा सा नीदरलैंड पर हम बात करते हैं। स्टूडेंट सबसे पहले ये देखिए नीदरलैंड है, इस नीदरलैंड का जो अर्थ होता है वह होता है लोअर कंट्री। लोअर कंट्रीज का मतलब ऐसे देश जो कि समुद्र तल से कम ऊंचा होता है। आप कहेंगे यह कैसे होता है, तो देखिए स्टूडेंट फिर से आपको मैं मैप दिखाता हूं। ये देखिए इसका जो पश्चिमी इलाका है और उत्तरी जो भाग है, यह वाला भाग, यह अधिकांश भाग जो है कि समुद्र तल से बहुत नीचा है। नीचा का मतलब क्या है कि जैसे मान लीजिए आपसे मैं पूछूं कि आप किस जिले के हैं और उस जिले की हाइट कितनी है, तो हाइट कैसे बताते हो आप? समुद्र तल से ऊंचाई। जैसे कि आपने रेलवे स्टेशन पर देखा होगा हर जगह बोर्ड लगा रहता है कि समुद्र तल से कितना ऊंचा। ठीक अगर यहाँ पे नीदरलैंड के अधिकांश जो आपके ये क्षेत्र हैं इसमें अगर आप देखने जाएंगे तो आपको पता चलेगा ये अधिकांश क्षेत्र समुद्र तल से बहुत कम ऊंचे हैं और अधिकांश क्षेत्र की ऊंचाई जो है कि एक मीटर तक ही है। आप समझिए कि कैसी कंडीशन है कि समुद्र तल का जो लेवल है उससे थोड़ा सा जस्ट ऊपर क्या है, अधिकांश इसका भाग है। इसी के कारण इसको लोअर कंट्रीज के नाम से जाना जाता है। और सिर्फ इसी को नहीं जाना जाता, इसके जो पास वाले जो क्षेत्र हैं उनको भी लोअर कंट्रीज के रूप में देखा जाता है। लेकिन अगर आपसे प्रश्न पूछ ले कोई कि दरअसल कौन सा ऐसा लोअर कंट्रीज का देश है जिसका नाम परिवर्तन किया गया है, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, वो है नीदरलैंड। स्टूडेंट इसका जैसे कि मैंने आपको बताया इसका अधिकांश भाग क्या है, जो है कि समुद्र से बहुत कम ऊंचाई पर है। अगर आप देखें तो मैं इसको एक फैक्ट और दे देता हूं, वह है पचास प्रतिशत भाग स्टूडेंट सी लेवल अर्थात समुद्र तल से मात्र एक मीटर तक ही ऊंचा है। और स्टूडेंट सत्रह प्रतिशत सेवनटीन परसेंट तो जो क्षेत्र है इसका वह क्या है स्टूडेंट, सी लेवल से भी नीचा है। अब प्रश्न आएगा ये सी लेवल से नीचे कैसे हो सकता है? वह ऐसे हो सकता है स्टूडेंट कि मान लीजिए इसी को फिर से हम मैं आप, आपको मैप दिखा रहा हूं और ये देखिए ये जो पूरा क्षेत्र है स्टूडेंट, यहाँ का जो स्थलीय भाग है वह स्थलीय भाग पर क्या है, यह देखिए ये जल जो है कि क्या हुआ है, चढ़ गया है। और कैसे चढ़ गया है, जो स्वाभाविक है जब ये क्षेत्र क्या होगा, ऐसा क्षेत्र होगा जो नीचे होगा। जैसे आप एक कल्पना करिए, आप कोस्टल एरिया देखते हैं, तटीय क्षेत्र देखते हैं, तो तटीय क्षेत्र में समुद्र का समुद्र का पानी क्या होता है स्टूडेंट, वह टकराता रहता है, उसके ऊपर आता रहता है। तो दरअसल सेवनटीन परसेंट भाग तो इसका स्टूडेंट ऐसा है जो मात्र जो, जो क्या है सी लेवल से भी नीचे है और 50 प्रतिशत से अधिक भाग स्टूडेंट एक मीटर से कम ऊंचा है। स्वाभाविक है यह निम्न ऊंचाई वाला देश है, इसीलिए इसको नीदरलैंड को लोअर कंट्रीज के रूप में हम देखते हैं। इसकी स्टूडेंट राजधानी जो है वह तो है एम, एम्स्टर्डम, लेकिन आप अधिकांश जगह इसको कई बार आप अगर, अगर विकिपीडिया पर सर्च करिए तो हो सकता है आपको द हेग लिखा दिखाई दे, लेकिन स्टूडेंट संविधान के अनुसार इसकी जो राज, राजधानी है वह इस कहाँ पे है आपका एम्स्टर्डम में। ध्यान दीजिए, बिल्कुल कंफ्यूज होने का जरूरत नहीं है। हाँ ये जरूर है कि इसके प्रशासनिक काम क्या होते हैं, अधिकांश काम द हेग में होते हैं, इसके कारण इसको कई बार इसको राजधानी मान लिया जाता है, लेकिन इसका जो राजधानी है वो कहाँ है आपकी एम्स्टर्डम। ऐतिहासिक रूप से इस देश को दो नामों से जाना जाता रहा है, जैसा कि मैंने बताया है नीदरलैंड और दूसरा क्या है हॉलैंड। अब देखिए ये जब नीदरलैंड हॉलैंड के रूप में जाना जाता रहा है तो दरअसल जब हम हॉलैंड शब्द यूज करते हैं तो इसमें क्या कहते हैं, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया, उत्तरी हॉलैंड और दक्षिण हॉलैंड दो भागों को जानते हैं और इस तरह से पूरे क्षेत्र को हम क्या कर देते हैं, इग्नोर कर देते हैं। और जब आप देखेंगे जो एम्स्टर्डम जो कि है इसकी राजधानी है वो भी क्या है आपके इसी हॉलैंड का भाग है, इसलिए लोग कई बार लोग इसको क्या कहते हैं हॉलैंड के नाम से यूज करते थे। लेकिन अब यहाँ पे लंबे समय से जो मांग हो रही थी कि एक नाम होना चाहिए, इस नाम पर सहमति जता दी गई है और 2020 में अब जो है कि इसका नाम सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, नीदरलैंड होगा, हॉलैंड नहीं होगा। इससे परिवर्तन क्या आएगा स्टूडेंट, इससे दरअसल जो पूरा ये देश है यहाँ पे टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी संभावनाएं हैं। अभी कोई अगर व्यक्ति नीदरलैंड जाता तो उसकी जो टूरिज्म डिपार्टमेंट की वेबसाइट थी उसमें खुद हॉलैंड लिखा था, तो क्या करता था हॉलैंड घूमकर सिर्फ चला आता था, वो पूरे जो है कि भाग में नहीं जाता। अब क्या होगा, वो हर जगह जा पाएगा और इस तरह से क्या होगा नीदरलैंड का जो है कि पर्यटन बढ़ेगा, साथ ही साथ व्यापार बढ़ने की संभावना है। प्रश्न आएगा कि नाम परिवर्तन से व्यापार का कैसे मतलब, इसको इस रूप में देखिए, मैं आपको दिखाता हूं इमेज और उसको थोड़ा सा सोचने का आप भी कुछ प्रयास करिए। स्टूडेंट ये देखिए, ये तो आपका हॉलैंड वाला भाग है और उसके बाद यह जो क्षेत्र है, ये पूरा जो क्षेत्र है, जब क्या होगा कोई व्यक्ति घूमने जाएगा, मान लीजिए मैं जो है कि क्या घूमने गया और मैं घूमने गया, अगर मैं हॉलैंड जाता हूं तो मैं यहीं से घूम के चला आऊंगा, तो जो चीजें यहां पे मुझे दिखाई देंगे हो सकता है उन्हीं के विषय में मैं विचार करूं। लेकिन जब मैं पूरे देश में घूम के आऊंगा तो मैं देखूंगा यहाँ पे कोई क्षेत्र, कोई इंडस्ट्री हो सकती है, यहाँ पे कोई सर्विस प्रोवाइडर हो सकता है। तो जो मैं इन जब क्षेत्रों के विषय में भी जा, मैं जानूंगा तो क्या करूंगा, आगे चलकर मैं इन क्षेत्रों के साथ भी क्या करूंगा, व्यापार बढ़ाने का प्रयास करूंगा। इसलिए स्टूडेंट इससे क्या होगा, व्यापार में भी वृद्धि होगी और व्यापार में जब वृद्धि होगी तो स्वाभाविक है कि पूरे नीदरलैंड का क्या होगा, विकास हो पाएगा। दरअसल यहाँ जो यह पूर्वी नीदरलैंड का जो एरिया था उसमें उसमें वहाँ के जो लोग थे उनको यह दिक्कत थी कि हमारा जो वैश्विक जुड़ाव है, हमारी जो वैश्विक पहचान है वह नहीं बन पाती है हॉलैंड की वजह से, इसलिए उसका नाम परिवर्तन कर दिया जाए। अब स्टूडेंट ये जो नाम का परिवर्तन हुआ है, इससे पहले स्टूडेंट जो मैसेडोनिया था, तो मैसेडोनिया ने भी अपना नाम परिवर्तन किया था, इसको आप लिख लीजिएगा, ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो मेसोडे जो मैसेडोनिया है, मैं स्पेलिंग के साथ आपको लिख दे रहा हूं, मैसेडोनिया। ये जो मैसेडोनिया है इसने अपना नाम परिवर्तन किया और इसने नाम अपना परिवर्तन कर दिया नॉर्थ मैसेडोनिया। ध्यान दीजिएगा, इसने क्या किया, नॉर्थ मैसेडोनिया अपना नाम परिवर्तन कर लिया और एक नाम और परिवर्तन किया और वह किया स्वाजीलैंड ने, स्वाजीलैंड ने। अब आप देखिएगा, मैं आपसे प्रश्न कर रहा हूं और मुझे बताइएगा कि दरअसल स्वाजीलैंड कहां पर है, क्या ये चंद्रमा पर है या फिर मंगल पर है, ये आपकी जिम्मेदारी है, बताइए, मुझे नहीं पता ये कहां पर। तो स्वाजीलैंड को जो है कि इसका नाम क्या कर दिया गया है, ये कर दिया गया है इस्वातिनी। ध्यान दीजिएगा, ये क्या कर दिया गया है, इस्वातिनी। और ये इसलिए किया गया है कि दोस्तों कई बार क्या होता था, लोगों को कंफ्यूजन होता था कि स्वाजीलैंड और स्विट्जरलैंड एक तो नहीं है, तो दरअसल वहाँ के लोगों को लगा कि नहीं, हमारी अलग पहचान होना चाहिए, स्विट्जरलैंड के साथ हमारा नाम नहीं होना चाहिए, तो उन्होंने क्या कर दिया, इसका नाम इस्वातिनी कर दिया। I hope आप समझ में आ गए होंगे कि दरअसल हमें चंद्रमा और मंगल पर जाने की जरूरत नहीं है। और आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि दरअसल ये कहाँ पर है। हाँ, हो सकता है तो इसके पड़ोसी देश भी अगर मुझे बता देंगे तो अच्छा होगा। चलिए स्टूडेंट, आइए अब दूसरी चीज है, हम थोड़ा सा नीदरलैंड के विषय में कुछ चीजों को जान लेते हैं। नीदरलैंड की जो सरकारी भाषा है वो स्टूडेंट डच है। यहाँ का इथनिक जो ग्रुप है उसमें देखिए 77.39% जो पॉपुलेशन है वह डच लोगों की है, 9.88% जो है यूरोपीय लोग हैं और 2.3% लोग क्या हैं, तुर्की से। यहाँ पर 51% स्टूडेंट ऐसे लोग हैं जो नास्तिक हैं, अर्थात जो किसी धर्म को नहीं मानते, और साथ ही साथ जो है कि यहाँ पर 24% कैथोलिक और 15% प्रोटेस्टेंट हैं। इनका जो यह जो देश है इसका क्षेत्रफल के पॉइंट ऑफ व्यू से 131वां स्थान है, तो वहीं जो अगर जनसंख्या के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इसका जो पोजीशन होगा 66 दिखाई देगा। यहाँ का जो घनत्व है स्टूडेंट वह चार सौ अट्ठारह दशमलव तीन किलो वर्ग किलोमीटर है और इस हिसाब से इसका तीसवां स्थान है। यहाँ की जो मुद्रा है वो यूरो है और यूएसए डॉलर, दो मुद्राएं यहाँ चलती हैं। यहाँ के जो सबसे प्रमुख जो बड़े शहर हैं वह एम्स्टर्डम, रोटरडम, द हेग और, और जो है कि अतरिच, यह जो है कि चार इसके प्रमुख बड़े शहर। प्रश्न आएगा यह जानकारी इसलिए क्यों दी गई कि दरअसल जब भी नीदरलैंड से अगर प्रश्न बनाया जाएगा तो यह डेटा भी आपसे इसमें एक आध फैक्ट डालकर आपको कंफ्यूज करने का प्रयास किया जा सकता है। आइए स्टूडेंट, हम अब बात करते हैं दूसरे अपने टॉपिक पे, जो कि दूसरा जो हमारा टॉपिक है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट इंडियन इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से, और वो है नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन। तो ये जो नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन जिसको एनआईपी के नाम से भी जाना जा रहा है, प्रश्न आएगा ये इंपॉर्टेंट आपके लिए क्यों है। तो दरअसल स्टूडेंट अभी क्या हुआ है, भारत सरकार ने, आप दो दिन पहले की न्यूज़ देखेंगे तो पता चला गया भारत सरकार ने 102 लाख करोड़ रुपए का निवेश करने का ब्लूप्रिंट तैयार किया है। देखिए अमाउंट देखिए 102 लाख करोड़ रुपए, आप समझ सकते हैं कि, कि क्या है, ये काफ़ी बड़ी राशि है। इसलिए स्टूडेंट दरअसल ये एनआईपी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। हम एनआईपी पे डायरेक्ट बात करें उससे पहले कुछ चीज़ों को हमें समझना होगा। इसमें एक शब्द है नेशनल, ये इस आपसे परिचित कराने की इससे जरूरत नहीं है, हम सभी क्या है, राष्ट्रीय हैं, नेशनली नेशनलिज्म हमारे अंदर है, तो ये शब्द से आप परिचित हो। दूसरा शब्द जो है वह है इंफ्रास्ट्रक्चर और तीसरा शब्द है पाइपलाइन। इन दो शब्दों को आपको थोड़ा सा समझने की जरूरत है। स्टूडेंट इंफ्रास्ट्रक्चर का हिंदी होता है आधारभूत संरचना। आधारभूत संरचना से तात्पर्य उन बेसिक सुविधाओं से है या उन कार्यों से है जिससे क्या होती किसी अर्थव्यवस्था को गति मिलती है। फॉर एग्जाम्पल सड़क, संचार के साधन, पुल, जल आपूर्ति, बिजली ग्रिड, रेलवे, ये सब क्या है स्टूडेंट कि दरअसल यह इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत जाने जाते हैं। जैसे मैं आपसे एक एग्जाम्पल आपसे पूछूं, आप किस राज्य के हैं और वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, तो आप क्या बताएंगे? आपके यहाँ की सड़कें कैसे हैं, आपके यहाँ बिजली कितनी आती है नहीं आती है, वहां पे पुल है या नहीं है, या फिर जो है कि बाढ़ आती है तो आपका जिला पड़ोसी के जिले में चला जाता है, ऐसी कैसी कौन-कौन सी घटनाएं होती हैं। तो स्वाभाविक है आप उन बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर को देखते हैं, उन संरचनाओं को देखते हैं जिससे अर्थव्यवस्था आगे बढ़ती है। प्रश्न आएगा आधारभूत संरचना और इंफ्रास्ट्रक्चर का क्या संबंध। एक एग्जाम्पल इसको ही समझ लीजिए, आपके गांव में क्या है कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं है, अर्थात वहां पे सड़कें नहीं है, वहां पे कोल्ड स्टोरेज नहीं है, वहां पे लाइट की सुविधा नहीं है, वहां पर जो है कि कंपनियां नहीं है, इसीलिए तो आप अपने सामान को कहां लेके जाते हैं, शहर में लेके जाते हैं और वहां पे जो है कि प्रोडक्शन करके उसको बेचने का प्रयास करते हैं। तो क्यों? कि दरअसल वहां पे मंडी है, वहां पे मार्केट है, वहां पे सड़कें हैं, यातायात के साधन है, कोल्ड स्टोरेज है, ये सभी चीजें क्या हुई, आपने देखा ग्रामीण और शहर में अंतर आया। ठीक इसी तरह से एक ही राज्य में कुछ शहर ऐसे होंगे जहां का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा होगा, तो वह जो है कि जो शहर होगा वह अच्छा विकसित कर रहा होगा, अच्छी ग्रोथ कर रहा होगा, और जो क्षेत्र इंफ्रास्ट्रक्चर जहां पर नहीं होगा वह पिछड़ते चले जा रहे होंगे। ठीक इसी तरह से अगर पूरे देश के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो आपको क्या पता चलेगा, गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कर्नाटका, ये ऐसे राज्य हैं जहां पर क्या इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है। ठीक इसी तरह से इसके पैरेलल आप देखिए, बिहार को ले लीजिए, झारखंड को ले लीजिए, मध्य प्रदेश को ले लीजिए, यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है, बहुत अच्छा नहीं है, स्वाभाविक ही पिछड़ते चले जाएंगे। ठीक इसी तरह से अब वैश्विक तुलना करिए तो वैश्विक अगर देखें तो आपको पता चलेगा जो विकसित देश हैं वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर काफी ज्यादा डेवलप्ड है। और वहीं अगर हम देखें तो भारत, अफ्रीका के देश देख लीजिए आप, जो है कि इन देशों में एशिया के कुछ देश देख लीजिए, इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है, काफी कम विकसित है। स्वाभाविक है जब इंफ्रास्ट्रक्चर ही कम विकसित होगा तो वहां की अर्थव्यवस्था भी क्या होगी, कम विकसित होगी। इन्हीं पूरे घटनाक्रमों को देखते हुए दरअसल क्या किया गया है, भारत सरकार ने अब इसमें निवेश करने का जो है कि अवसर ढूंढा है और इसके लिए स्टूडेंट 102 लाख करोड़ रुपए का पैकेज जो है कि क्या किया गया है, बनाया गया है। स्टूडेंट दरअसल भारत की अर्थव्यवस्था के लिए बहुत जरूरी था, क्योंकि दरअसल भारतीय अर्थव्यवस्था ऐसी अर्थव्यवस्था के रूप में जानी जाती रही है जो काफी पिछड़ी हुई है। प्रश्न आएगा ये कितनी पिछड़ी हुई है, तो इसको यह समझिए स्टूडेंट कि दरअसल एक आप इंडेक्स जानते होंगे, global competitiveness index, global competitiveness index जो कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा जारी की जाती है। तो दरअसल ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में क्या होता है, दरअसल यह दिखाया जाता है कि किसी देश की अर्थव्यवस्था में कंपटीशन का माहौल कितना है, वो अर्थव्यवस्था कितनी तेजी से बढ़ सकती है। तो उस इंडेक्स को तैयार करते समय जो पैरामीटर बनाया जाता है उसमें क्या किया जाता है, इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत बड़ा रोल देखा जाता है। तो दरअसल उसमें हमारी रैंक अच्छी नहीं है स्टूडेंट, उसमें जो हमारी रैंक है वो सिक्सटी एट्थ है, समझ लीजिए कितना। और ये दो ज़्यादा पुराना डेटा नहीं स्टूडेंट, ये इंडेक्स 2019 का ही है, जो वर्ष अभी आपने क्या किया, क्रॉस किया है। स्वाभाविक है भारतीय अर्थव्यवस्था को गति देने के लिए इस समय जो स्लो डाउन की कंडीशन आई है इससे हमें निपटने के लिए और भारतीय अर्थव्यवस्था को वैश्विक अर्थव्यवस्था में उसका जो है कि स्थान देने के लिए, जैसा कि हमने घोषणा की हम आने वाले समय में इसको पाँच ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें जरूरी था कि हम इंफ्रास्ट्रक्चर पर क्या करें, निवेश करें। कुल मिलाकर स्टूडेंट इसी के लिए ब्लूप्रिंट तैयार किया गया है और इसमें क्या किया जाएगा, 102 लाख करोड़ रुपए का क्या किया जाएगा, निवेश किया जाएगा। और स्टूडेंट ये जो निवेश का जो बात है या जो ब्लूप्रिंट जो तैयार किया गया है, अब यह दरअसल ये बिल्कुल नया नहीं है। अगर आप जो है कि 15 अगस्त 2019 को लाल किले पर जब माननीय प्रधानमंत्री जी जब बोल रहे थे, उस स्पीच को आपने सुना होगा, तभी उन्होंने कहा था कि आने वाले पांच सालों में हम क्या करेंगे, 100 लाख करोड़ रुपए का क्या करेंगे, निवेश भारतीय अर्थव्यवस्था के आधारभूत संरचना में करेंगे। और दरअसल उसी स्पीच को अब क्या किया है, फंड के माध्यम से इसका ब्लूप्रिंट जो है कि तैयार किया गया है और इस ब्लूप्रिंट के माध्यम से यह कहा गया है कि आने वाले समय में हम क्या करेंगे, इसमें काफी ज्यादा निवेश करने की जरूरत है।
स्टूडेंट इसके लिए क्या किया गया, वित्त मंत्रालय 2020 से 2025 तक क्या करेगा, प्रत्येक साल वित्त की आ, आ, आपूर्ति सुनिश्चित करेगा। और जब ये जो ब्लूप्रिंट तैयार किया गया है किसका, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है कि पाइपलाइन का, उसमें क्या किया जाएगा, दरअसल यह इसका जो एनआईपी का जो यह एक जो आया है, एक रूप आया है, ब्लूप्रिंट आया है, उसमें क्या किया गया था दरअसल इसको लाने के लिए, जैसे इसको थोड़ा सा समझिए कि 15 अगस्त को उन्हें माननीय प्रधानमंत्री जी ने स्पेस दिया कि हम क्या करेंगे कि 100 लाख करोड़ रुपए का निवेश करेंगे। उसके बाद एक कमेटी गठित की गई कि वह बताए कि क्या-क्या किस तरह से हमें भारतीय अर्थव्यवस्था की आधारभूत संरचना को जो है कि सुधारना है। और वह जो कमेटी तैयार की गई थी वह थी दरअसल वह जो आपके इकोनॉमिक जो अफेयर्स के सेक्रेटरी की अध्यक्षता में तैयार की गई थी और उसमें नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत भी शामिल थे और सभी लोगों ने मिलकर क्या किया, एक ब्लूप्रिंट तैयार किया और वही ब्लूप्रिंट अब एनआईपी के नाम से जाना जाता है। दूसरा एक स्टूडेंट, मैंने आपको पाइपलाइन का मतलब नहीं समझाया था, तो देखिए पाइपलाइन का मतलब स्टूडेंट यह है कि जब हम कोई काम करते हैं तो उसके लिए रोड मैप बनाते हैं, तो रोड मैप में कौन सी चीज हम कब करेंगे, जब इसी रोड मैप को आप इस रूप में देखते हैं, आप उसकी प्रेफरेंसेस तय करते हैं, टाइमलाइन तय करते हैं, तो उसी को आप क्या कहते हैं, पाइपलाइन कहते हैं। तो जो स्टूडेंट यह जो पाइपलाइन जो यह कमेटी गठित की गई थी, इस कमेटी ने क्या किया है, कुछ सुझाव दिए और इन्हीं सुझावों के आधार पर हम नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन का कॉन्सेप्ट आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं। इसने कहा है कि भारत की अर्थव्यवस्था में कुछ बड़े सेक्टर बड़े पैमाने पर चेंज करने की आवश्यकता है और यह चेंज करने की जो आवश्यकता है उसमें यह है कि सबसे पहले हमें आधारभूत संरचना को क्या करना होगा, मजबूत करना होगा। हम अर्थव्यवस्था को अगर गति देना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें आधारभूत संरचना को विकसित करना चाहिए। और इसमें उन्होंने कहा कि इसके लिए केंद्र और राज्य दोनों को क्या करना होगा, अपनी भागीदारी सुनिश्चित करनी होगी। यह पहला इन्होंने सुझाव दिया। दूसरा इनका जो सुझाव था स्टूडेंट वह क्या था कि हम एक मॉनिटरिंग मैकेनिज्म का निर्माण करें जो ये देखे कि आधारभूत संरचना में किस प्रकार के निवेश हो रहे हैं, उनका आउटपुट क्या आ रहा है, उसमें क्या-क्या लूप होल्स हैं, कहां पे दिक्कतें आ रही हैं, यह एक उन्होंने किया। दूसरा इन्होंने कहा कि दरअसल इसमें क्या करना होगा, जो राज्य हैं जो केंद्र हैं उनकी तो भागीदारी सुनिश्चित की ही जाए, तो साथ ही साथ प्राइवेट सेक्टर को भी इसमें क्या किया जाए, इन्वॉल्व किया जाए। इसीलिए स्टूडेंट दरअसल इस पूरे कॉन्सेप्ट को कहा जा रहा है आधारभूत संरचना निवेश को एनआईपी अर्थात नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के नाम से इसको नाम इसका दिया गया। इसमें जो निवेश होगा स्टूडेंट वह देखिए, वह होगा दरअसल 39% केंद्र सरकार का होगा, 39% राज्य सरकार का और 22% प्राइवेट सेक्टर का होगा। जैसा कि इन्होंने सुझाव दिया था, इनकी जो है कि मंशा थी कि इसमें सभी राज्य और जो है कि केंद्र और साथ ही साथ प्राइवेट सेक्टर मिलकर इस भारतीय अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाएं। अब जब ये निवेश किया जाएगा और इसमें शब्द है, मैंने कहा कि पाइपलाइन, और पाइपलाइन में हम क्या करते हैं, प्रेफरेंसेस तय करते हैं। तो दरअसल सबसे पहले जो सबसे सर्वाधिक जो निवेश किया जाएगा वह एनर्जी में जो है कि आपका 24% किया जाएगा, उसके बाद रोड्स पर किया जाएगा 19%, उसके बाद अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर पर 16% किया जाएगा, रेलवे पर 13%, इरिगेशन अर्थात सिंचाई पर 8% और रूरल इंफ्रा पर 8% निवेश किया जाएगा। लेकिन स्टूडेंट इसमें एक चीज ध्यान दीजिए, जो कम खर्च किया जा रहा है, 3% खर्च किया जा रहा है, वो सोशल इंफ्रा पर। सोशल इंफ्रा का मतलब कि जैसे आप जो जैसे स्वास्थ्य है, शिक्षा है, जिनसे सोसाइटी को डायरेक्ट फायदा मिलता है, उस पर मात्र 3% खर्च किया जा रहा है। तो दरअसल इसीलिए इसकी आलोचना भी हो रही है। यह आलोचना आपको इसलिए ध्यान देना था क्योंकि कई बार आपसे इसकी कमियां और इसके आलोचना के कारण भी आपसे पूछे जा सकते हैं, इसलिए स्टूडेंट इसको थोड़ा सा हमने आपके सामने प्रेजेंट किया। कुल मिलाकर इसमें क्या किया गया है, यह पाइपलाइन प्रस्तुत किया गया है और इससे करके हमने क्या किया है कि energy, roads, urban infra, railway और जो है कि इरिगेशन में सबसे ज़्यादा निवेश करके हम अर्थव्यवस्था को क्या करेंगे, गति देने का प्रयास करेंगे। प्रश्न हो आएगा कि इसके लाभ क्या-क्या हो सकते हैं, ये आपसे पूछा भी जा सकता है, डायरेक्ट पूछा जा सकता है या जो है कि इसको घुमा के भी पूछा जा सकता है। स्टूडेंट जब क्या होता है कि सरकार सोचिए 100 लाख करोड़ रुपए से अधिक जब क्या करेगी, निवेश करेगी। मान लीजिए वह क्या करे, एनर्जी के लिए क्या करे, पावर प्लांट लगाए, रोड्स के लिए सड़कें बनवाए, अर्बन इंफ्रा के लिए कुछ भी करे, तो उसमें क्या होगा, पुल बनाइए, सड़क बनाइए, जो है कि अस्पताल बनाइए, कुछ भी बनाइए, तो उसमें क्या होगा, फैक्ट्रियां इन्वॉल्व होंगी, कंपनियां इन्वॉल्व होंगी। कंपनी जब इन्वॉल्व होंगी, कंपनियों को क्या चाहिए, रॉ मटेरियल चाहिए, तो रॉ मटेरियल के लिए भी जो लोग हैं वो भी क्या होंगे, काम करेंगे। इसको मैं एक एग्जांपल से लेता हूं, छोटा सा एग्जांपल मान लीजिए हम लेते हैं कि मुझे मैं हम, मुझे एक कॉन्ट्रैक्ट मिला सड़क बनाने का, तो मैं सड़क बनाने के लिए मुझे सड़क जल्दी बनाना है, समय के अंदर बनाना है, तो मैं क्या करूं, अधिक से अधिक लेबर हायर करूंगा और साथ ही साथ मैं अधिक से अधिक टेक्नोलॉजी यूज करूंगा, मशीन लेके आऊंगा। साथ ही साथ जब मुझे रोड बनानी है तो मुझे रॉ मटेरियल चाहिए, गिट्टी चाहिए, डाबर चाहिए, बहुत कुछ चीज़ें चाहिए, मैं उसको लूंगा। तो जब मैं ये रॉ मटेरियल लूंगा तो इन लोग जो ये लोग रॉ मटेरियल अभी तक नहीं बेच रहे थे या ये कम बेच रहे थे, अब ये भी क्या करेंगे, उत्पादन ज्यादा करेंगे, तो ये भी ज्यादा उत्पादन करने के लिए अधिक लोगों को डिमांड करेंगे, रोजगार देंगे और इस साथ ही साथ यह भी टेक्नोलॉजी का यूज करेंगे। कुल मिलाकर इससे क्या हो रहा है स्टूडेंट कि काम एक व्यक्ति को मुझे मिला और मैं क्या कर रहा हूं, अधिक अधिक से अधिक लोगों को रोजगार दे रहा हूं। और जब सभी लोगों को रोजगार मिलेगा तो सबके पास क्या आएगा, पैसा आएगा। और जब सबके पास स्टूडेंट क्या आएगा, पैसा आएगा तो सभी लोगों की खरीदने की क्षमता बढ़ेगी और इससे भारतीय अर्थव्यवस्था क्या होगी, आगे बढ़ेगी। इसीलिए स्टूडेंट इसको इस रूप में भी देखा जा रहा है कि दरअसल यह इंडियन इकोनॉमी को स्लो डाउन से उबारने की एक प्रयास है और यह अच्छा प्रयास माना जा रहा है। तो कुल मिलाकर स्टूडेंट इससे क्या होगा, इससे प्रोजेक्ट प्रारंभ होंगे, बिजनेस बढ़ेगा, नौकरियाँ बढ़ेंगे और नौकरी बढ़ेगी, लोगों के पास पैसा आएगा तो जीवन स्तर में वृद्धि करने का वो प्रयास करेंगे और टोटली क्या होगा, आपकी जीडीपी बढ़ेगी। जीवन स्तर में वृद्धि करने का मतलब मतलब क्या है कि मुझे जब रोजगार मिल रहा है, मेरे पास पैसा आ रहा है, तो आज मैं अगर बाइक से आता हूं तो कल मैं फोर व्हीलर लूंगा, फोर व्हीलर के बाद हो सकता है मैं ऑडी करूं, मर्सिडीज खरीदूं। तो दरअसल ये सभी चीजें क्या हो रही हैं कि पैसा ये जो है कि क्या होगा, इकोनॉमी में फ्लो होगा और इससे क्या होगा, जीडीपी में वृद्धि होगी। तो जीडीपी में जब वृद्धि होगी तो इससे क्या होगा स्टूडेंट, सरकार को राजस्व प्राप्त होगा। आप जितना खरीदेंगे, जितना ही प्रोडक्शन करेंगे, हर चीज पर टैक्स लगेगा, उससे क्या होगा, राजस्व वृद्धि होगी। जैसे मान लीजिए मेरी आय बढ़ेगी तो सरकार वो क्या होगा, उससे सर, मैं, मुझे ज्यादा टैक्स देना होगा जितना मैं देता हूं, और इससे क्या होगा, सरकार के राजस्व में वृद्धि होगी। साथ ही साथ इसमें इसमें जो कहा गया कि हमें पांच साल में ये निवेश करना है और इसका आउटपुट प्राप्त करना है, तो डेवलपर क्या करेंगे, तेजी से कार्य करेंगे, तो इससे क्या होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर तेजी से विकसित होगा। तो साथ ही साथ हमने इसमें मॉनिटरिंग मैकेनिज्म विकसित किया है, इसके वजह से क्या होगा, जब मॉनिटरिंग करने वाला मैकेनिज्म होगा तो जो डेवलपर हैं या जो कॉन्ट्रैक्टर हैं उनकी गुणवत्ता भी हम सुनिश्चित करने का प्रयास करेंगे। और इससे क्या होगा, जो सड़कें अभी बनती थी और मानसून आता था तो मानसून के पानी के साथ ही सड़कें बंगाल की खाड़ी में चली जाती थी, अब बंगाल की खाड़ी में नहीं जाएंगे, ये हम सुनिश्चित करने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ इससे वित्तीय संस्थाओं को भी गति मिलेगी। प्रश्न आएगा वित्तीय संस्था, आप खुद सोचिए अगर मुझे रोड बनाने का कॉन्ट्रैक्ट मिला तो मैं क्या जाऊंगा, बैंक के पास जाऊंगा, फाइनेंशियल सेक्टर्स के पास जाऊंगा और उनसे कहूंगा मुझे लोन दीजिए कि मुझे सामान खरीदना है। स्वाभाविक है वित्तीय लेन देन भी काफी क्या होगा, तेजी से बढ़ेगा। इससे समावेशी विकास भी होगा। प्रश्न आएगा समावेशी विकास कैसे होगा, तो समावेशी विकास का मतलब क्या होता है, हर क्षेत्र हर वर्ग के लोगों को फायदा मिले। तो जब क्या होगा, हम जब यह प्रकार का प्लान कर रहे हैं तो इससे क्या होगा, सभी लोगों को जब रोजगार मिलेगा, सभी लोगों के पास पैसा आएगा, हर क्षेत्र में सड़कें बनेंगे, उद्योग लगेंगे, तो हर क्षेत्र का विकास होगा, समावेशी विकास होगा। और इस तरह से जो हमारा ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स WEF के द्वारा, वर्ल्ड इकोनॉमी के द्वारा जारी किया जाता है, जिसमें हमारी सिक्सटी एट्थ पोजीशन है, वह उसमें क्या होगा, सुधार होगा और इस तरह से भारतीय अर्थव्यवस्था को क्या मिलेगी, गति मिलेगी। आइए स्टूडेंट हम बात करते हैं अपनी तीसरी खबर पर। तीसरी खबर जो हमारे स्क्रीन पर दिखाई दे रही है वह क्या है, पशुपालन और भारतीय अर्थव्यवस्था। प्रश्न आएगा पशुपालन और भारतीय अर्थव्यवस्था का क्या संबंध है स्टूडेंट, इसको आप एक ग्रामीण पॉइंट ऑफ व्यू से सोचिए, फिर मैं इसको एलेबोरेट करता हूं। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में हैं नहीं है, शहर में भी रहते होंगे तो आपके इस तरह रिश्तेदार जरूर गांव में रहते होंगे। तो आप उनको देखिए तो क्या होता है कि कुछ घर ऐसे होते हैं जो कि क्या करते हैं, कृषि कार्य करते हैं, या वह जो है कि दुग्ध या जो है कि पशु पालते हैं और पशु कई प्रकार के उनको बाय प्रोडक्ट देते हैं और उसका यूज करके क्या करते हैं, अपना घर जो है घर और परिवार चलाते हैं। ठीक इसी तरह से अब क्या हो, अगर आप इसको सोचिए, आप मदर डेयरी के पॉइंट ऑफ व्यू से और अमूल के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो यह देखिए एक क्या है कि डेयरी इंडस्ट्री का जो विकास हुआ है वह किस पर निर्भर है, पशुपालन पर। बहुत से देशों का आपने नाम सुना होगा, जैसे अगर आपको अच्छा प्रोटीन चाहिए, अच्छा पनीर चाहिए, तो आपके दिमाग में कुछ नाम याद आएंगे। उसमें एक नाम आएगा न्यूजीलैंड का भी। आपको पनीर से लेकर दूध से लेकर अच्छी क्वालिटी के जो आपके प्रोटीन्स के मटेरियल होते हैं, जो एनिमल से प्राप्त होते हैं, उसका सोर्स आपको दिखाई देगा। दरअसल क्या है वो न्यूजीलैंड। तो दरअसल क्या है, बहुत से ऐसी अर्थव्यवस्थाएं हैं जिन्होंने अपने पशुपालन क्षेत्र को ये विकसित करके अपनी जीडीपी का बहुत बड़ा हिस्सा वो क्या करते हैं, उससे प्राप्त करते हैं। भारत में स्टूडेंट विश्व के सर्वाधिक जो है कि क्या पाए जाते हैं, पशु पाए जाते हैं। अब ये इस पे थोड़ा सा आप हंस भी सकते हैं और थोड़ा सा आपको खेद भी हो सकता है। हंस इसलिए सकते हैं कि हमारे पास जनसंख्या भी ज़्यादा है, पशु भी ज़्यादा है, और दूसरा आप खेद प्रकट कर सकते हैं, इतना होते हुए भी स्टूडेंट हमारे पास जो है कि इतना प्रोडक्ट नहीं है कि हम क्या कर सकें, इसका निर्यात कर सकें, जबकि हमारे पास पशुधन ज़्यादा है। तो दरअसल हो क्या रहा है कि इस समय भारतीय अर्थव्यवस्था में जो चैलेंजेस दिखाई दे रहे हैं, इसके लिए कई विकल्प तलाशे जा रहे हैं। एक विकल्प जैसा कि मैंने अभी बताया कि इंफ्रास्ट्रक्चर में निवेश करने को लेकर, और एक जो है कि विकल्प दिखा जा रहा है कि कैसे हम भारतीय अर्थव्यवस्था को गति देने के लिए पशुपालन क्षेत्र को आगे बढ़ा सकते हैं। कैसे बढ़ा सकते हैं आप स्टूडेंट देखिए, जैसे न्यूजीलैंड का मैंने नाम लिया, जैसे मैं हॉलैंड का आपको नाम ले लूं, जैसे बहुत से ऐसे देश हैं जैसे अर्जेंटीना है, ब्यूनस अर्जेंटीना है और चिली है, इन देशों का अगर मैं नाम ले लूं तो आपको पता चलेगा ये बहुत बड़ी मात्रा क्या करते हैं, पशु पालकर अपनी और उससे बाय प्रोडक्ट बेचकर प्राप्त करते हैं। तो दरअसल भारत में जब क्षेत्र ज़्यादा है, यहाँ पे पशुपालन के लिए आइडियल कंडीशन भी बहुत से क्षेत्रों में है, तो क्यों ना इसी पशुपालन को क्या कर दिया जाए, भारतीय अर्थव्यवस्था के एक इंजन के रूप में स्थापित कर दिया जाए। यह हम विकसित करने का प्रयास कर रहे हैं। इसी क्रम में स्टूडेंट यह एडिटोरियल है, तो दरअसल इसको मैं आपके सामने प्रेजेंट करने का प्रयास करूं। स्टूडेंट दरअसल पशुपालन जो है कि सभी समाजों और अर्थव्यवस्थाओं का एक प्रमुख अंग रहा है। आप भारतीय सभ्यता को भी उठा कर देखिए, जैसे हमारे यहाँ गाय को पालने की संस्कृति आज से नहीं है, पुरानी संस्कृति है, तो दरअसल हर रहा। लेकिन जिन देशों ने क्या किया है कि दरअसल इस जो पशुपालन को एज ए इकोनॉमी का पार्ट बना लिया है, वह आगे बढ़ गए। भारत में ऐसा दिखाई नहीं देता। अर्थात हमारे पास पशु जरूर हैं, हम पालते जरूर हैं, लेकिन वो ऑर्गेनाइज्ड फैक्ट में नहीं है, अर्थात वो संगठित ना होकर असंगठित रूप में है, बिखरा रूप है। लेकिन इसी के कुछ क्षेत्रों में जब हमने इसको संगठित कर दिया, जैसे आप जो है कि अमूल का लेते हैं, आपने दुग्ध क्रांति सुना होगा, और दुग्ध क्रांति के माध्यम से हमने क्या किया कि जितने लोग थे जो दूध उत्पादन करते थे उन क्षेत्रों को चैनलाइज कर दिया गया।
आज आप देखिए आपके गांव में ही क्या होता होगा, कुछ टैंकर आते होंगे और पूरे गांव का दूध इकट्ठा करके ले जाते होंगे। तो दरअसल यही जो प्रयास है इसी को और क्या करना, हम मजबूत कर देंगे, अपने आप चीजें क्या हो जाएंगी, ज़्यादा व्यवस्थित हो जाएंगी। स्टूडेंट अब आइए एक एक मिनट में हम देखते हैं। भारत में विश्व के सर्वाधिक पशु पाए जाते हैं और यह भारतीय कृषि का क्या है, महत्वपूर्ण अंग है। भारतीय कृषि में स्टूडेंट दरअसल अगर आप देखते हैं तो मानसून की वजह से कई बार उतार चढ़ाव आता है, लेकिन अगर हम क्या करें कि इस कृषि को पशुपालन के साथ और मजबूत कर दें तो अगर मानसून से उतार चढ़ाव आता है तो किसानों को डरने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि उनके पास जो पशुधन, पशुधन है उसका यूज करके वह क्या कर सकते हैं, अपनी आय प्राप्त कर सकते हैं। स्टूडेंट इसको आ, आ, और दूसरी चीज कि इन उत्पादों का जो अभी जो पशुधन से प्राप्त होता है उसका जो योगदान है वह जीडीपी में लगभग चार प्रतिशत है। ध्यान दीजिए, ये कम हिस्सेदारी नहीं है। भारतीय जीडीपी के आकार को देखते हुए लगभग चार प्रतिशत की इसकी हिस्सेदारी को हमें और बढ़ाने का प्रयास करना है। भारत जैसे कृषि प्रधान देश में स्टूडेंट इसको क्या किया जाता है, इसको बिजनेस नहीं माना जाता, तो ना ही तो कृषि को फायदे का बिजनेस माना जाता है ना पशुधन को। ऐसे में चूंकि यह कृषि के साथ क्या चुनौती है कि इसकी अनिश्चितताएं ज़्यादा हैं, इसके वजह से हम क्या कर रहे हैं, इसको जो है कि हम फायदे का सौदा नहीं मान रहे हैं। लेकिन हम क्या करें, अगर कृषि पर निर्भरता कम करने के साथ उनको क्या कर रहे हैं कि हम उनको पशुपालन से जोड़ दें, अर्थात पशुधन की उपलब्धता बढ़ाकर और उसको क्या कर दें, ऑर्गेनाइज कर दें, संगठित कर दें, तो कहीं ना कहीं जो किसान टूटता है, जो सुसाइड करता है, साथ ही साथ अनेक प्रकार की क्राइसिस का सामना करता है, उससे वो मुक्ति मिल सकता है। स्टूडेंट आपको एक चीज और पता है कि भारत सरकार दो हज़ार बाईस तक क्या कर रही है कि किसानों की आय को दुगुनी करने का प्रयास कर रही है। दुगुना कैसे करेंगे? एक विकल्प यह है कि हम एमएसपी वस्तुओं की बढ़ा दें, लेकिन एमएसपी बढ़ाने का तो विकल्प बिल्कुल भी ऐसा नहीं हो सकता कि अचानक में एमएसपी का बढ़ा दीजिए और उससे सबको फायदा मिल जाए। लेकिन पशुधन का अगर हम इसको ऑर्गेनाइज कर दें तो इससे क्या हो सकती है, किसानों को आय की दुगुनी करने में हमें जरूर सहयोग मिल सकता है। स्टूडेंट आपको पता है उन्नीस सौ सत्तर का दशक, उन्नीस सौ सत्तर में जो दुग्ध क्रांति हुई थी उसमें क्या था, पशुधन का ही तो हमने क्या किया था, यूज किया था। और इससे क्या हुआ था, ना सिर्फ पशुपालकों को फायदा हुआ, उपभोक्ताओं को भी तो क्या हुआ, फायदा हुआ और देश की निर्भरता बढ़ी। तो दरअसल ये जो निर्भरता तो हमने प्राप्त कर ली है, अब इसको क्या करना है, इस निर्भरता को हमें क्या करना है, आउटसोर्स करना है, अर्थात एक्सपोर्ट के कंडीशन में लाना है। इसलिए स्टूडेंट हमें क्या करना है कि दरअसल क्या इस जो पशुधन है इनको क्या करना, थोड़ा सा ऑर्गेनाइज करने का प्रयास करना है। और ऑर्गेनाइज करने का प्रयास करने के क्रम में सबसे बड़ी जो बात आएगी वह आएगी कि न सिर्फ हम क्या करेंगे, दुग्ध उत्पादों का निर्यात कर सकेंगे, बल्कि जो महिलाएं हैं जिनके पास अभी रोजगार नहीं है और उनको क्या करेंगे, सेल्फ डिपेंडेंट कर सकते हैं। प्रश्न आएगा महिलाएं कैसे सेल्फ डिपेंडेंट हो सकती हैं? वह इस रूप में होंगे स्टूडेंट कि दरअसल मान लीजिए हम, मैं अपने घर पे एग्जाम्पल लेता हूं। अच्छा, एक बच्चे का कमेंट आया था कि वह आपके ऊपर मैं एग्जाम्पल लिया करूं, तो मान लीजिए आपका परिवार है और आपके परिवार में जो है कि कुछ माताएं हैं, कुछ बहनें।
अब क्या करते हैं, आप और आपके पिताजी जाके आप जो है कि कारपोरेट सेक्टर में जॉब करते हैं, सरकारी जॉब करते हैं, लेकिन अगर उनके पास उनके पसंद का जो पशु है और वह उसको पालें और उसको वह बेचें, उसके उसका मार्केटिंग करें, साथ ही साथ उसके उसके लिए वो बाजार में जाएं, लोगों से इंटरेक्शन करें, उससे जो पैसा है उसकी खुद की वो जिम्मेदारी लें, खुद खर्च करें, तो क्या इससे महिलाएं जो है कि वो जो है कि स्वरोजगार की ओर नहीं बढ़ेंगी और इस तरह से उनकी आत्मनिर्भरता क्या हो रही बढ़ेगी। और इस तरह से क्या होगा, लगभग जो पचास प्रतिशत की हिस्सेदारी है जनसंख्या की, उसको हम क्या कर सकेंगे, कहीं ना कहीं मजबूत कर सकेंगे। इससे क्या होगा स्टूडेंट, गरीबी भी कम किया जा सकेगा। और गरीबी कम किया जाएगा तो मतलब क्या है कि अगर मान लीजिए अभी आपके गांव में दस लोग ऐसे हैं जो बाइक से चलते हैं या कार से चलते हैं, बाइक थोड़ा सा छोटा हो जाएगा, मान लीजिए कार से चलते हैं, तो अगर उनके पास क्या होगा, रोजगार होगा, खुद का रोजगार होगा, तो क्या करेंगे, सभी लोग गाड़ी से चलेंगे और इस तरह से क्या होगा, न सिर्फ गरीबी कम होगी बल्कि भारतीय अर्थव्यवस्था को मजबूती मिलेगी। ये पूरा जो लेख है स्टूडेंट दरअसल क्या कह रहा है कि जो अर्थव्यवस्था में कैसे हम पशुपालन इंडस्ट्री का यूज करके या इसको जो है कि ऑर्गेनाइज्ड करके हम इसको अर्थव्यवस्था को के स्वरूप को चेंज कर सकते हैं। साथ ही साथ स्टूडेंट कि दरअसल अभी कुछ समय पहले जैसा कि मैंने बताया कि आय को दोगुनी करने का प्रयास किया जाए, तो इसके लिए इंटर मिनिस्ट्रियल जो कमेटी गठित की गई थी उसने भी इस चीज़ को माना। ये देखिए इंटर मिनिस्ट्रियल अर्थात यह मंत्रियों की जो कि कमेटी थी, इसने भी ये माना है कि अगर हमें किसानों की आय को क्या करना है, इसको दोगुना करना है, तो हमें क्या करना होगा, दरअसल हमें पशुपालन के क्षेत्र को अधिक बढ़ाना होगा। इतना होने के बावजूद स्टूडेंट आप प्रश्न करेंगे कि तब आखिर हम इसको कर क्यों नहीं रहे, तो दरअसल इसके इसके पीछे का कारण क्या है कि इतनी जो संभावनाएं हैं इसके बावजूद कुछ चुनौतियां भी स्टूडेंट हैं स्टूडेंट, और उन्हीं चुनौतियों के कारण हम क्या कर रहे हैं, अभी जो है कि पशुधन का बहुत अच्छा उपयोग नहीं कर पा रहे। स्टूडेंट दरअसल क्या होता है कि जो केंद्रीय और राज्य सरकारी की जो स्कीमें हैं वो किसानों तक उस रूप में नहीं पहुंच पाती जिस तरह से घोषणा की जाती है। मान लीजिए आपने कुछ समय पहले देखा होगा कि लोगों को फंड दिया जा रहा है कि आप डेयरी खोलिए या आप पशु पालिए, सरकार सब्सिडी उस पर कुछ देगी, लेकिन दरअसल जो क्या है यह यह घोषणा तो कर दी जाती है, जैसे आपने मुद्रा स्कीम का विषय में सुना होगा कि घोषणा तो कर दी गई कि पैसे हम देंगे, लेकिन लोगों को पैसे नहीं मिल पाते। तो सभी जैसे स्कीमों के साथ साथ पशुधन को लेकर भी यहाँ पे एक चुनौती। साथ ही साथ स्टूडेंट हमारे पास ब्रीडिंग बुल्स अच्छी क्वालिटी के नहीं है। ब्रीडिंग बुल्स का मतलब है कि जो जो क्या करते हैं कि जो प्रजनन करते हैं ऐसे अच्छे क्वालिटी के जब हमारे पास क्या होंगे, बुल्स नहीं होंगे तो स्वाभाविक है जो नई जो जन, जो आएगी क्या होगा, जो स्पीसीज आएगी उसकी जब जेनेटिक क्वालिटी अच्छी नहीं होगी तो उत्पादन क्या होगा, कम करेगा। आपने देखा होगा जहां पर ब्रीडिंग बुल्स बहुत अच्छे होते हैं और वहां से जो पशु आते हैं उनकी जो है कि दुग्ध देने की क्षमता क्या होती है, ज़्यादा होती है। तो स्वाभाविक है हमारे पास अच्छे क्वालिटी के ब्रीडिंग बुल्स की क्या है, कमी है। साथ ही साथ हमारे यहाँ वेटनरी का काम देखने वाले जो लोग हैं, एक तो उनकी संख्या कम है, तो साथ ही साथ उनका स्किल भी क्या है स्टूडेंट, कम विकसित हुआ है, अर्थात वह सामान्य डॉक्टर के रूप में जाने जाते हैं, उनके पास बहुत अच्छी क्वालिटी की नॉलेज नहीं होती। इस वजह से किसी के यहाँ पशु अगर बीमार होता है तो भगवान को प्यारा ही हो जाता है। हमारे यहाँ चारा का अभाव भी है स्टूडेंट, और दरअसल इसके वजह से है कि जब हमारे यहाँ गर्मी का समय आता है तो हमने क्या किया है कि चारा को विकसित करने के लिए कुछ हमने स्पेशल प्रावधान नहीं किए हैं और इसके वजह से हमारे यहाँ चारा का अभाव हो जाता है और इसके वजह से पशुओं की क्या होता है, काफ़ी चुनौती होती है और कई बार हम इसी कारण पशुओं को पालते नहीं। साथ ही साथ हमारे पास प्रसंस्करण और विपणन, प्रसंस्करण का प्रोसेसिंग का मतलब क्या है कि दूध को कितने रूपों में चेंज कर सकते हैं और विपणन का मतलब है कहाँ कहाँ बेच सकते हैं, इनको लेकर भी हमारे पास अच्छा चैनल विकसित नहीं है, इसके कारण ये चुनौतियां हमारे यहाँ बनी हुई। वित्त और तकनीकी का अभाव भी हमारे पास एक चुनौती है और इन सभी कारणों से क्या हो रहा है कि जो यह पशु सेक्टर है पशुपालन का, वह पिछड़ा हुआ है। लेकिन इन सबके बावजूद स्टूडेंट सरकार कुछ प्रयास कर रही है। सरकार क्या कर रही है, विपणन को चैनलाइज करने का प्रयास कर रही है। हाँ, अभी बहुत हम कुछ कर नहीं पाए। साथ ही साथ पशुपालन के लिए कृषि के एक निश्चित भाग को उपयोग करने का क्या कर रही है, प्रयास कर रही है। मान लीजिए एक गांव है और इस गांव में इतने क्षेत्र में क्या होता है, कृषि होता है, तो सरकार ये प्रयास कर रही है कि इस क्षेत्र में हम चारा का उत्पादन करके क्या करें, पशुपालन इंडस्ट्री को विकसित करने का प्रयास करें। एक इसके साथ साथ नाबा एक कंसोर्टियम नाबार्ड और एनसीडीसी के बीच बनाया जा रहा है। एनसीडीसी का, का मतलब क्या है स्टूडेंट कि दरअसल national centre for disease, national centre for disease के बीच क्या किया जा रहा है, एक कंसोर्टियम बनाया जा रहा है। और एक कंसोर्टियम क्या करेगा कि डिजीज का मतलब है कि पशु जो बीमार होकर उनकी मृत्यु हो जाती थी, इससे निपटेंगे। और नाबार्ड क्या करेगा, वित्त की उपलब्धता सुनिश्चित करेगा। और इस तरह से हम क्या कर रहे हैं, पशुधन को बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं। साथ ही साथ हम डिजास्टर फंड भी बना रहे हैं कि अगर कोई डिजास्टर आता है और इससे किसी ने पशु पाला था, उसको नुकसान होता है, तो उससे हम क्या करें, रिलीफ उसको उपलब्ध करवा दें। साथ ही साथ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को भी हम बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप जब बढ़ जाएगा तो अपने आप जो है जो क्षेत्र अभी जो है कि बहुत जो है कि संगठित नहीं हो पाया है वह क्या हो जाएगा, संगठित हो जाएगा। उसके साथ साथ स्टूडेंट जो महत्वपूर्ण स्कीम जिसके वजह से ये सेक्टर आगे बढ़ रहा है, इनका भी नाम आपको क्या रखना है, याद रखना है। ये सभी आपकी स्क्रीन पर लिखी हुई हैं, मैं इनको पढ़ नहीं रहा हूँ, इनका यूज करिएगा, इनको यूज करके आप बताइएगा कि सरकार की इन स्कीमों के द्वारा क्या हुआ है कि सरकार आने वाले समय में पशुधन को विकसित करके भारतीय अर्थव्यवस्था में एक पशुधन का एक प्रमुख योगदान सुनिश्चित करने का प्रयास कर रही है। इनमें जो चुनौतियों का मैंने उल्लेख किया उनमें बता दिए ये भी चुनौतियां भी हैं और जब हम इन चुनौतियों को टैकल कर लेंगे और इन महत्वपूर्ण स्कीमों को हम ग्राउंड लेवल पर उतार देंगे, अपने आप भारतीय अर्थव्यवस्था को न सिर्फ गति मिलेगी बल्कि समावेशी विकास होगा। जो किसान सुसाइड करता तो सुसाइड नहीं करेगा, तो साथ ही साथ सबके पास संपन्नता आएगी। स्टूडेंट आज के लिए इतना ही। Thank you so much.